मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको कठल की सबसी बनाना बताऊंगी तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं यह हमारी कठल है एक किलो यह जीरा है यह कुकुंग ओयल है मस्टर्ड ओयल और यह दो चमच लाल मिर्च है दो चमच धनिया पौडर है आधी से चमच यह हल्दी है और यह एक चमच नमक है सबसे पहले हम कुकर गरम करेंगे यह हमारा कुकर गरम हो गया है उसके बाद हम इसमें कुकिंग ऑईल डालेंगे इसे अच्छे से गरम होने देंगे गरम हो गया है अब हम इसके अंदर कठल को फ्राइ करेंगे हम कठल को हल्का लाइट ब्राउन तक होने तक ही इसे हम सौटे करेंगे जो कठल है वो हल्के प्राउन हो गई है बस इसके अंदर अब हम लसन और प्यास का पेस्ट दा लेंगे यह हमारा लसन और प्यास का पेस्ट है इसमें हमने तीन प्यास चोटी-चोटी मीडियम साइस के लिए है और आधी लसन की पुथ्थी भी है किसे अचे से मिक्स करेंगे अचे से ढका़ए mili मिक्स करेंगे अचे से लसन और प्यास का पेस्ट डाला है इसे हमने दो मिनिट तक सोटे किया है अब हम इसके अंदर ये मसाले मिक्स करेंगे जिसमें दो लाल मिर्च की चम्मच है और ये दो चम्मच धनिया पौडर है एक चम्मच नमक है और ये आधे चम्मच से थोड़ी कम हल्दी है इसे दो मिनट तक मिक्स करके सोटे करेंगे अच्छे से मसालों में मिक्स कर लिया है अब हम इसके अंदर तीन सीटी लगाएंगे और उसके बाद हम आपको खोल कर दिखाते हैं कि हमारी मसाला कठल कैसे बनी है हम इसमें थोड़ा सा ये पानी डालेंगे ताकि हमारी कठल गल जाए या गलास से थोड़ा सा कम है इसके बाद हम इसमें तीन सीटी लगाते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमारी कठल कैसी बनी है तीन सीटी के बाद हम चेक करते हैं कि हमारी कठल कैसी बनी है देखे ये हमारी कठल बन कर तयार है हमारी मसालेदार कठल बन कर तयार है अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू, अल्ला हाफिस